नमस्कार किसान भाइयों, अगर आप pm kisan samman nidhi yojana की eKYC के बारे में ए टू जेड जानकारी यानी कि किस तरीके से आप eKYC कर सकते हैं वो भी घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से, ये जानने के लिए इस वीडियो को प्ले किया है तो आपने बहुत ही सही वीडियो प्ले किया है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप जो है अपना Aadhaar eKyc जो pm kisan samman nidhi yojana में अनिवार्य कर दिया है वो किस तरीके से घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से कर सकते हैं, इसके बारे में ए टू जेड जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। क्योंकि इस वीडियो में हमने एक किसान का लाइव eKyc करके वो भी मोबाइल नंबर से हमने बताया है, तो आप प्लीज़ इस वीडियो में शुरू से लेकर आखिर तक बने रहिएगा, किसी भी बिंदु पर वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। तो दोस्तों आपको बता दें इसके लिए आपको क्या-क्या आवश्यकता होगी। सबसे पहले आपके पास आपका आधार कार्ड होना चाहिए जिस किसान का आप eKyc कर रहे हैं, और साथ ही अहम बात यह है कि उसका जो आधार कार्ड है वो मोबाइल नंबर से जुड़ा होना चाहिए और वो मोबाइल नंबर आपके पास उपलब्ध होना चाहिए, क्योंकि उस मोबाइल पर आपको दो OTP प्राप्त होंगे। वो OTP के आधार पर आप जो है अपना Aadhaar eKyc कंप्लीट कर पाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो Aadhaar eKyc के लिए आपको सबसे पहले गूगल का न्यू पेज ओपन कर लेना है और सर्च बार में आपको टाइप करना है pmkisan.gov.in। जी हाँ दोस्तों, आपको अपने मोबाइल के अंतर्गत सर्च बार में आप टाइप करेंगे स्मॉल अक्षर में बिना स्पेस के pmkisan.gov.in। ये pm kisan samman nidhi yojana की ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको इससे जो है सिंपली सर्च करना है। दोस्तों मैं आपको स्टार्टिंग से बता रहा हूँ किस तरीके से जो किसान कुछ भी नहीं जानता वो भी इस वीडियो को देख के अपना eKYC जरूर कंप्लीट कर लेगा। जैसे आप सर्च करेंगे तो आपके सामने pm kisan samman nidhi yojana की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो किस इस तरीके से ओपन होगी। आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है, स्क्रॉल करते हुए आपको जो इंडिया का मैप दिखाई देगा उसके जस्ट नीचे आपको फार्मर कॉर्नर के ऑप्शन में पहला ही ऑप्शन देखने को मिल जाता है eKYC। आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। जो सर्च बार है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने नया पेज ओपन होगा जिसमें आपको OTP based eKyc के लिए बोला जाएगा। तो आपको पहला ऑप्शन दिखाई देगा आधार नंबर। यहाँ पे जो है आपको आपके 12 अंकों का आधार नंबर जो है इनपुट करना है, यानी कि डालना है, और उसके बाद सर्च के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो मैंने आधार नंबर यहाँ पे डाल दिया है। अब हम सर्च के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारे सामने उसके जस्ट नीचे एक ऑप्शन आ जाएगा जिसमें आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर हमको इनपुट करने हैं, कि यानी कि जो, जो आधार नंबर हमने यहाँ पे डाला है उसमें रजिस्टर्ड जो मोबाइल नंबर है वो हमें यहाँ पे नीचे डालने हैं, और उसके बाद गेट मोबाइल OTP के ऊपर हमें क्लिक करना होगा। जैसे आप गेट OTP के ऊपर क्लिक करेंगे तो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक OTP जाएगा। वो OTP चार अंकों का होगा, वो ओटीपी जो है आपको यहाँ पे डालना है। जहाँ पे मैंने मोबाइल ओटीपी लिखा हुआ है वहाँ पे इनपुट किया है। उसके बाद आपको सबमिट ओटीपी करना है, यानी कि इस ओटीपी को आपको वेरीफाई के लिए सबमिट करना है। उसके बाद नीचे आपको Aadhaar registered mobile number OTP का ऑप्शन आएगा, यानी कि आपके आधार कार्ड में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है जिस पर ओटीपी जाएगा उसको आपको वो नंबर आपको यहाँ पे डालना है। तो आपको यहाँ पे वो नंबर डालिएगा और आपको ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। तो आपको जो रजिस्टर्ड आधार नंबर ओटीपी है वहाँ पे एक ओटीपी जाएगा और वो ओटीपी होगा सिक्स डिजिट का, छः अंकों का ओटीपी होगा, वो आपको यहाँ पे डालना है और उसके बाद आपको सिंपली सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो आधार रजिस्टर्ड ओटीपी जो मोबाइल नंबर पर भेजा गया था वो वेरीफाई होगा। वेरीफाई होने के बाद जो है आप जैसे सबमिट करेंगे तो आपका eKyc जो है आधार बेस्ड eKyc वो कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको दोबारा चेक करना है कि आपका आधार कार्ड जो है वो eKyc आपका हुआ है या नहीं हुआ है। तो आपको फिर से उसी ऑप्शन पे आना है, आपको यहाँ पे eKyc के ऊपर क्लिक करके आपको ओटीपी बेस्ड अपना आधार नंबर डालना है। उसके बाद नीचे आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना है और उसके बाद इस तरीके से कुछ मैसेज आएगा जिसमें लिखा हुआ दिखाई दे रहा है eKyc is already done on PM Kisan portal, यानी कि हमारा eKyc जो है अब कंप्लीट हो चुका है। तो ये आने के बाद जो है आपका eKyc कंप्लीट हो जाएगा। जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में बेल घंटे के निशान को दबा के नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और अगर आप वीडियो महत्वपूर्ण है तो इस वीडियो को।